Hello and welcome back, I am Dr. Rahil Chaudhary, Eye Doctor, Cataract and Refractive Surgeon. आज जो मैं आपको मोतिया बिंद या Cataract का ओपरेशन दिखा रहा हूँ, इसमें एक बहुत ही special तरह का lens डाल रहा हूँ, जो first time इंडिया में हम launch कर रहे हैं. इस special lens का नाम है, Clarion Vivity Toric Lens. अब ये क्या नई चीज आ गए? देखिए विविटी lens के बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है, कि मोतिया बिंद के operation में जब हम आँख में मोतिया बिंद वाला lens निकाल लेते हैं, जो सफेध हो गया lens उसको निकाल लेते हैं, तो उसकी जगा पर आँख में एक नया lens डाला जाता है, एक साफ सुत्रा lens डाला जाता है, जिसको IOL, intra-ocular lens कहते हैं, अब ये lenses जो हैं, ये अलग-अलग designs और अलग-अलग quality में आते हैं, तो आज जो हम lens डाल रहे हैं, ये एक बहुत ही special तरह का lens है, जैसे मैंने आपको पहले विविटी lens के बारे में पहले भी बताया, कि विविटी lens जब हम आँख में डालेंगे, तो उस patient को दूर की नजर, घूमना फिरना, गाड़ी चलाना, पिच्चर देखना, टीवी देखना, सारा काम बिना चश्मे के होगा, बीच वाला काम, मुबाइल कंप्यूटर, लापटॉप पे काम करना, ये भी सारा बिना चश्मे के होगा, हाँ, लेकिन उस इंसान को नजदीक का बारीक काम करना है, तो चश्मा पहनना पड़ेगा, तो जो क्लारियोन विविटी lens आया है, इसका डिजाइन तो अभी भी विविटी वाला ही है, कि दूर का दिखाएगा, और बीच का दिखाएगा, लेकिन अब जो नया मटीरियल आया है, ये जो क्लारियोन सामने लगा है, ये एक नया मटीरियल है lens का, जो बहुत ही clear, बहुत ही साफ मटीरियल है, जिसकी वज़े से patient की जो नजर आती है, वो बहुत ही sharp और crisp आती है, तो इस lens में दो variants है, एक टॉरिक वाला variant है, तो अगर आँख में cylinder number होगा, तो टॉरिक वाला lens डलेगा, और अगर आँख में cylinder number नहीं होगा, तो बिना टॉरिक वाला lens डलेगा, तो अभी तक हम लोग विविटी lens डाल रहे थे, अब विविटी lens और upgrade हो गया है, नए material में आ गया है, जिसका नाम है clarion vividly, तो clarion stand करता है extra clarity, बहुत ही clear material है, जिससे patient की नजर बहुत ही जादा crisp और sharp आती है, तो अभी मैं आपको दिखाने वाला हूँ, पूरा operation हम कर रहे हैं, operation की जो technique यूज़ कर रहे हैं, वो artificial intelligence laser surgery कर रहे हैं, और पूरा operation आपको करके अभी दिखाने बाला हूँ, पर एक light इसको देखना है, ओके? तो ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये surgery हम लोग कर रहे हैं, artificial intelligence guided femtosecond laser से, आप देख सकते हैं, ये जो machine है, ये laser की machine है, ये machine को हमने patient की आंख में dock कर दिया है, अब हम सारी settings कर रहे हैं, तो सबसे पहले हम ये fix कर रहे हैं कि opening कहाँ पर बनेगी, फिर हम next step पर जा रहे हैं, अब यहाँ पर हम सारा adjust कर दिया, इस layer को हमने open करना है, आगे पीछे open नहीं करना, accept कर लिया, फिर ये दिखा रहा है कि lens को कैसे काटा जाएगा, तो आप देख सकते हैं अभी थोड़ा सा हिस्सा काट रहे हैं, इसको हम चाहें तो थोड़ा सा और extend कर सकते हैं, हम चाहते हैं थोड़ा सा और ये नीचे तक हटना चाहिए, तो बस हमने इसको lens को भी mark कर लिया, और अब हम laser के लिए ready हैं, बस अब हम button दबाएंगे, और सारा काम laser machine अंदर ही अंदर कर देगी, आंग को फोलने की भी जूरट नहीं है, सिर्फ laser ने अंदर ही अंदर पूरा operation कर दिया, तो यह आप देख रहे हैं, operation शुरू हो गया है, कुछ करना ही नहीं operation में, सिर्फ button दबाना है, और laser अंदर ही अंदर पूरा operation करे जा रहा है, और ऐसी भी हमें उमीद है कि कुछ सालों में, इस तरह की machine मॉल्स में लग जाएंगी, कि आप मॉल में shopping करने जा रहे हो, जाते जाते अपना मोतिय अबिंत का operation करा के आप है, सो यह आप देख रहे हैं, laser जो है, lens को पूरा काट के घोल रहा है, और सारा lens का अंदर ही अंदर इसने operation कर दिया, बस, अब first step हमारा पूरा हो गया, अब हम second OT में जाएंगे, जहां पे इस lens को जो घूल गया है, इसको suction से निकाल देंगे, और इसकी जगापर एक नया सार्सुतरा lens डाल देंगे, और lens मैंने आपको बताया, बिल्कुल extraordinary lens जो है, सबसे best lens दुनिया का, विविटी lens डाल रहे हैं, विविटी में भी clarion वारा डाल रहे हैं, टॉरिक के साथ, तो ये दुनिया का सबसे best lens है, जो सर इसका में डलवा रहे हैं, ठीके सर आओ, बस एक हमारा step बहुत अच्छा हो गया, बस अब दूसरी operation थेटर में जाके, हम लोगा आपका lens डाल एक, बस अब दूसरी में जाके, रहे हैं, झाल झाल